क्या आप भी कोई ऐसे जन है जो हिना का एप्लीकेशन सिर्फ हेयर कंडीशनिंग नहीं बल्कि हेयर कलरिंग के लिए करते हैं और विंटर सीजन को एक हर्डल की तरह देखते हैं कि भाई अब कैसे एप्लीकेशन किया जाए, जुकाम हो सकता है, बुखार हो सकता है, conditioning नहीं होती है, बाल लेट सूखेंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा, बहुत सारे डाउट्स होते हैं अराउंड इट. तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है क्योंकि मैं एक बहुत ही कमाल का, बहुत ही कन्वीनियंट, सिंपल, सूदिंग तरीका बता रही हूँ कि विंटर सीजन में हिना एप्लीकेशन आपका फेवरेट चीज़ हो जाएगी अपनी केयर करने के लिए। जी हाँ, और कलरिंग तो हो ही रही है, इसलिए वाइट हेयर का कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। रेडी एवरीबॉडी? अगर मुझसे दोबारा से प्रेम करना चाहते हैं कि प्रेरणा क्या ही बता दिया है आपने, तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि ऐसी कंडीशनिंग और ऐसी कलरिंग आपको शायद समर सीजन में भी नहीं मिली होगी। रेडी एवरीबॉडी? आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello everybody and a very warm welcome. Channel पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहली और उम्दा चीज जो आपको करनी चाहिए वो है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो अपकमिंग वीडियोस, जो कि वीडियोस नहीं लिटरली मैजिक होते हैं, natural skin care, natural hair care, natural health care और भी बहुत सारी चीज़ें अराउंड जो कि इस चैनल पर आपको मुफ्त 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 मिल रही हैं, इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। मेंटल हेल्थ तो आपकी कमाल की रहने वाली है, सिर्फ मेरी चिट चैट सुन लीजिए and you'll be stress free, I promise you. सिर्फ आज की वीडियो देख लीजिए। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि कैसे हिना का एप्लीकेशन आप अपने बालों को कंडीशनर करने के साथ साथ कलरिंग के लिए इन द विंटर सीजन कर सकते हैं, ताकि ना तो आपको सर्दी लगे, ना जुकाम लगे, ना किसी तरह की इनकन्वीनियंस हो। आपके बालों के लिए एक सूदिंग सा, एक बहुत ही कमाल सा एप्लीकेशन। और जब हेड वॉश करेंगे ना, I promise you, I promise you, आप मुझे याद करेंगे। जैसे ही बाल सूखेंगे आप फोन उठा के सबसे पहले preity prerna की इस वीडियो पर आकर लिखेंगे, प्रेरणा आपने कमाल कर दिया। ट्राई करके देखो, चैलेंज भी, ओके चैलेंज भी। सबसे पहले तो वो सभी लोग जो हिना पर विश्वास नहीं करते हैं, this video is not for you. ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो कि नेचुरल तरीकों पर विश्वास करते हैं, जो कि जानते हैं कि हिना का जो पौधा होता है, जिनकी पत्तियों को रगड़ने पर रंग निकलता है, ये रंग नेचुरल होता है और आपके बालों पर एक बहुत अच्छी सी कंडीशनिंग भी देता है। आप इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। वो सभी लोग जो हेयर कलरिंग कराते हैं, केराटिन, रिबॉन्डिंग, दिस दैट कराते हैं, all the best to you, we have nothing against you. हम सिर्फ हिना को बहुत पसंद करते हैं और उसके बारे में मैं आपको बताने आई हूँ। हिना का application in the winter season सभी के लिए हर्डल है, एब्सोल्युटली नो डाउट, लेकिन आज इसको मैं बहुत कन्वीनियंट बना रही हूँ। तो इस पूरी वीडियो को आप कहीं भी मिस नहीं कर सकते, क्योंकि मैं बीच-बीच में एप्लीकेशन के दौरान, you know, इसकी प्रिपरेशन के दौरान बहुत सारी बातें बताऊंगी, which is going to be very beneficial for you. So please stay tuned. Starting with the preparation of the henna, सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है वो है एक डिकॉक्शन प्रिपेयर करना है, जिसमें कि हम हिना को भिगाएंगे।
बहुत सारे लोग होते हैं जिनके लिए कन्वीनियंट है कि भाई पानी में मिलाओ, रखो और अगले दिन लगा लो। लेकिन विंटर सीजन है, हम नहीं चाहते हैं कि किसी भी लेवल पर हिना ठंडी तासीर की जो ऑलरेडी होती है वो आपको ठंडक दे दे, इसीलिए हम इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर रहे हैं और कंडीशनिंग के साथ साथ इसका कलरिंग एजेंट है इसको भी स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं। सबसे पहले इसकी तासीर को हम थोड़ा सा you know गर्म करते हैं कि ये इतना ज़्यादा ठंडक आपके शरीर को ना दें। इसके लिए आपको एक पैन में दो ग्लास पानी लेना है और इसमें आपको लेना है दो दिग्गज इंग्रेडिएंट्स जिनके बारे में मेरा पूरा का पूरा परिवार जानता है, ट्राई कर चुका है, जानता है कि क्या मैजिक है आपके बालों के लिए कर सकते हैं। और विंटर सीजन में इसका सेवन और इसका एप्लीकेशन दोनों ही कमाल करते हैं, जो कि है एक बड़ा चम्मच मेथी दाना यानी कि फेनुग्रीक सीड्स और एक चम्मच नाइजेला सीड्स यानी कि कलौंजी के बीज। अब ये दोनों के दोनों आप अच्छे से खौलते हुए पानी में डालेंगे, बॉईल होने देंगे फॉर अप्रॉक्सीमेटली जब तक ये एक से डेढ़ ग्लास ना रह जाए, एक नहीं डेढ़ ग्लास रहने दीजिएगा, और इसको आप बंद करके रख देंगे। दूसरे पैन में आपको दोबारा से दो ग्लास पानी लेना है, इसको अच्छे से खौलाना है। अब इसमें आपको स्टेनिंग इंग्रेडिएंट्स लेने हैं जो कि आपके हिना के कलर को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे और ज़्यादा स्टेनिंग बनाएंगे और डार्कर शेड आपको हिना से मिलेगा। इसके लिए आपको चाहिए एक से आधा कप, नॉट एक कप, सॉरी एक कप बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आधे से भी कम कप आप यहाँ पर ले सकते हैं ग्रेटेड या फिर ग्राइंडेड या फिर फाइनली चॉप्ड बीटरूट यानी कि चुकंदर। इसको आप जैसे कंफर्टेबल है, हमें इसको अच्छे से फाइन करना है कि पानी में अपना पूरा रस दे सके। तो या तो आप इसको फाइनली चॉप कर लीजिए या ग्रेट कर लीजिए या ग्राइंड कर लीजिए, जैसे आप कंफर्टेबल हैं। अप्रॉक्सीमेटली एक मीडियम साइज्ड बीटरूट आप यहाँ ले सकते हैं, इसको अच्छे से खौला लीजिए। ये जो कलर होता है बीटरूट का ये इतना कमाल का होता है, लिटरली कभी अपने स्किन पर आप लगा के देखिए and you will be amazed. लेकिन ये बहुत ही you know short lived होता है, बहुत देर के लिए स्टेन नहीं कर सकता। तो इसको थोड़ा लंबा और स्ट्रॉन्गर स्टेन बनाने के लिए आप इसमें एक चम्मच कॉफ़ी भी यूज़ कर सकते हैं, करेंगे डेफिनेटली, डार्कर हम सभी चाहते हैं। इसको आप अच्छे से खौला लेंगे और इसको भी अप्रॉक्सीमेटली डेढ़ ग्लास तक आप अच्छे से you know जब तक डेढ़ ग्लास ना रह जाए, वन फोर्थ पानी इवेपोरेट हो जाए, खौल जाए अच्छे से, आप तब तक इन दोनों डिकॉक्शंस को बॉईल करेंगे। इसके पश्चात जब ये दोनों डिकॉक्शंस ठंडे हो जाएं, आप इनको बारी बारी चाहे तो मिला सकते हैं दोनों को एक ही कंटेनर में, एंड इस डिकॉक्शन से आप हिना को भिगाएंगे। नाउ हो सकता है कि आप अपने बालों के हिसाब से अगर ज़्यादा हिना ले रहे हैं तो आप सारी के सारे रेशियोज प्रोपोर्शनली बढ़ा सकते हैं। Otherwise you can play with the ratio. ज़रूरी नहीं है कि अरे हिना का वो फेनुग्रीक का डिकॉक्शन तो कम बन गया और ये वाला ज़्यादा बन गया। It's okay, it's okay. कौन सा लास्ट टाइम हिना लगा रहे हो, दोबारा लगाओगे तब करेक्शन कर लेना, ठीक है। अभी के लिए it is doable, absolutely no problem. इस डिकॉक्शन से जब ये ठंडा हो जाए, आप हिना में हल्के हल्का इसको मिलाते जाएंगे और एक बिल्कुल जैसे आपको जो कंसिस्टेंसी चाहिए उसे थोड़ा सा तरल आप इसको भिगा कर रख लेंगे।
नाउ ये आप हिना भिगाएंगे फॉर टू टू थ्री डेज। भाई देखो, एक दिन is sufficient, in fact overnight is sufficient. लेकिन बहुत सारे लोग होते हैं, हमने ओवरनाइट भिगाया था लेकिन आज टाइम नहीं मिला, हमारी हिना ठीक है कि नहीं है? बिल्कुल ठीक है, आप नेक्स्ट डे भी कर सकते हैं, आज भी भूल गए अगले दिन भी कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा प्लीज़ वेट मत कीजिएगा। दो से तीन दिन इज़ सफिशिएंट टाइम कि वो अच्छे से भीग जाए। लोहे की कढ़ाई है तो बहुत बढ़िया, नहीं है तो ग्लास जार भी उतना ही कमाल करेगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। अच्छे से भिगा कर रख दिया। अब कोशिश कीजिए कि आप इसको एक ऐसे कंटेनर में रखें जिसको हम हीट कर सकें। Yes, here comes the magic, जो कि विंटर सीजन के लिए आपकी हिना को कंपैटिबल बनाएगा। आप, मैं क्योंकि मैंने कढ़ाई का इस्तेमाल किया था, आप इस कढ़ाई को सीधा गैस पर रखेंगे। जिस दिन आपको एप्लीकेशन करना है, होपफुली हल्की सी धूप होगी तो आपको बेटर फील होगा, ठंडा अगर थोड़ा बहुत महसूस होना भी होगा वो नहीं होगा। आप इसको हल्का सा you know गर्म करेंगे। अगर आपकी हिना आपको लग रहा है कि थिक हो गई है, अरे पानी और डालना था, तो अलग से इस समय आप फेनुग्रीक सिर्फ मेथी दाना का पानी उबाल लीजिए और इस गर्म पानी से आप हिना को हल्का, खौलाना नहीं है पानी को, जस्ट गर्म पानी हल्का गुनगुना, इसको आप हिना में डालते जाएंगे, हिलाते जाएंगे और आपकी जो भी कंसिस्टेंसी आपको चाहिए, गर्म करना ही नहीं है आपको, बिल्कुल गर्म नहीं करना क्योंकि इसी से हम अब एप्लीकेशन करने वाले हैं, तो बिल्कुल आपकी हिना गुनगुनी हो जानी चाहिए। Once you have achieve the right texture, right temperature, आपकी हिना रेडी है फॉर एप्लीकेशन। इसीलिए मैंने कहा कढ़ाई गर्म नहीं करना, बिल्कुल गर्म नहीं करना, हल्का गुनगुना चाहिए हमें। और ये जो गुनगुनी हिना है ना, ये आराम से आधा पौना घंटा गर्म रहेगी, आपको कोई डिस्कम्फर्ट नहीं होगा। जैसे आप इसको अपने बालों में लगाएंगे, हिना लगाते एकदम ठंडक महसूस होती है ना, समर सीजन में तो वो मैजिक होता है, लेकिन विंटर सीजन में वो टॉर्चर होता है। वो टॉर्चर आपको नहीं होगा, आपको गरम गरम महसूस होगा। And the colouring, the conditioning, the soothing, I mean मेरे पास एडजेक्टिव कम है, आपको क्या फील होगा। मेरे लिए तो इतना रिलैक्सिंग था। मैंने ये हिना बाहर से लगवाई, मतलब मैंने खुद एप्लीकेशन नहीं किया है this time, but you can do it for yourself. मैंने बहुत सारी वीडियो में आपको समझाया कि कैसे आप अपने लिए खुद के लिए ये एप्लीकेशन कर सकते हैं। इट इज़ वेरी ईजी उन लोगों के लिए जिनके पास विकल्प ही नहीं, कोई और नहीं है आसपास जो आपको हेल्प कर सके हैं एप्लीकेशन में। But if you have help, किसी और से लगवाइए, उनको ज़्यादा क्लैरिटी दिखती है ऊपर से, यू नो, प्रॉपर एप्लीकेशन के लिए। अदरवाइज खुद भी हम सक्षम हैं, हम सब कुछ कर सकते हैं। आपको बीच से बाल लेने हैं, हल्का सा वहाँ कवर करना है ना, छोटा सा बन बनाना है और बस साइड के बाल उसके आसपास लपेटते जाने हैं and you will have a beautiful bun. शुरू में टेढ़ा टेढ़ा बनेगा, कुछ होगा, बट ग्रेजुअली आप सीख जाएंगे and you will have amazing bun for yourself. Shower cap पहन लीजिए, उस गर्माहट को आपके सर पे रहने दीजिए। डेढ़ से दो घंटे इज सफिशिएंट टाइम। देखिए जब ठंडी ठंडी हिना लगती है तो हम तीन चार घंटे रखते हैं, लेकिन क्योंकि ये काफ़ी यू नो हमने अच्छे से गुनगुना सा है टेम्परेचर, बहुत अच्छा कलर आएगा। दो घंटे is a very good time. और उसके बाद आप प्लेन वाटर वॉश करेंगे। आप बिल्कुल भी एट एनी पॉइंट you know shampoo कर लेते हैं लोग, कंडीशनिंग कर लेते हैं, जस्ट डोंट डू इट। सिर्फ आप इसको प्लेन वाटर से वॉश कर लीजिए। अगर थोड़े बहुत ग्रैन्यूल्स यहाँ वहाँ रह जाते हैं इट्स ओके। आप जैसे आपके बाल सूखेंगे आप हल्का सा कोम कर लीजिए एंड यू विल हैव ऐसे लहराते हुए बाल कि आप बोलेंगे कि माय गुडनेस, अभी तक हम क्यों नहीं कर रहे थे ये। This is a shampoo, this is जैसे मतलब मेरा ये तरीका होता है हिना को अप्लाई करने का कि मेरे बाल ऑलमोस्ट तीन चार दिन के लिए गंदे होने चाहिए। That's when I am going to do henna, because वो शैम्पू का भी काम करता है, कंडीशनिंग का भी काम करता है। इट्स अ कंप्लीट पैकेज आपके बालों के लिए। तो जब आप अपने बालों को अच्छे से सुखा लें, आपको मज़ा ही आ जाए कि भाई वाह क्या कलर आया है, आप अगेन दो दिन के लिए वेट करेंगे। अब जब भी मैं कहती हूँ कि दो दिन पहले आपको भिगा के रखना है, फिर आपको इसे you know लगाना है, फिर दो दिन का वेट करना है। बहुत सारे लोग इसको एज एन एक्सक्यूज़ यूज़ करते हैं कि अरे हिना एप्लीकेशन में तो एक एक हफ्ता लग जाता है। अगर आप इस चीज़ को you know प्रैक्टिस में ले आते हैं ना, it's very easy and convenient. आपको पता भी नहीं चलेगा, मुझे पता नहीं चलता कि हिना भिगाई है आज, ठीक है परसों लगानी है, ओके एंड सो ऑन। एक एक दिन का मार्जिन चलता रहता है and it's very convenient and आपके सारे ग्रेस कवर हो जाते हैं, आपके बाल एकदम यू नो रिफ्रेशिंग लगते हैं एंड इट्स अमेजिंग। बाल अच्छे से प्लेन वाटर वॉश करने के पश्चात आपको एक से दो दिन का वेट करना है, कुछ नहीं करना। आप तो बोलते हो ऑयल एप्लीकेशन करेंगे, पर दो दिन वेट कर लो, रंग और पक्का होने दो, एब्सोल्युटली उसको आपके बालों में ना जमने दो। दो दिन के बाद जब भी आप कंफर्टेबल हैं, एक दिन बाद, दो दिन बाद अच्छे से मालिश कीजिए, तेल मालिश, सरसों का तेल हो तो कोई you know कुछ है ही नहीं आपको और चाहिए, लेकिन अगर सरसों का नहीं है तो कोई भी ऑयल जो आप यूज़ कर रहे हैं उससे अच्छे से चंपी कीजिए, लेंथ पर भी लगाइए and then the very next day आप शैम्पू करेंगे। और ये शैम्पू जिस दिन आप करेंगे उसी दिन आपको असली रिजल्ट्स दिखेंगे, कमाल दिखेगा। आप वापस आके लिखेंगे प्रेरणा हो गया magic, you are amazing. And I would say you are amazing क्योंकि आपने पूरी तरह से वीडियो को देखा, समझा और एग्जैक्टली फॉलो किया। That's why you got the results. So I really hope कि ये बहुत ही छोटा सा प्रोसेस जो कि मैंने काफ़ी लंबा आपको शायद विस्तार में बता दिया है, but do give it a try and you will be amazed. Amazed मतलब समझते हैं आप, हैरान हो जाएंगे कि कैसे इतनी आसानी से हिना का एप्लीकेशन विंटर सीजन में हो भी गया, कलर भी दे गया, कंडीशनिंग भी कर गया और इतनी अच्छी रिलैक्सेशन आपको दे गया है। So my extremely wonderful people, I really hope you have enjoyed the presentation. अगर आपने एंजॉय किया है वीडियो का कोई भी एलिमेंट, बिल्कुल लाइक करने से मत झिझकिएगा। नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, ऐसे ही बहुत सारे मैजिक मैं लेकर आती रहती हूँ। And yes, we would love to have you as a part of our family. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। Till then take really good care of yourself और हमेशा याद रखिए, you are one of your kind. There is no other Divya ji, there is no other Jhuma ji, there is no other Meenakshi. So please be yourself and make the most out of whatever I am sharing. Lots of love.